कि अज़िए उन्होंने रास्ट को सबर्पित कर दिया तूफान आया था दो हजार तेरह में बिद्धुच्चा किस्थी की किदार्माजी पहनों भाजिओ उसको भी भद्य रूप देने में बहुत ही महतकुन भूद का निभाई है हमारे पठान मंद्री में और चारो धामों को जोड़ने के लिए किदार ना पंद्री धाम यमनोत्री और भंगोत्री कि आलवेदर रोड बनाई आ रही है कि लगभद नौसों किलो मिटर की एक ग्याना बारा हजार करोल कि उस पर खर्चों कि कुछ बाधाएं थी सुप्रीम कोड का प्रतिबंद था लेकि सुप्रीम कोड़ में बेक्न क्लिरंस कर लिए अब कहीं भी किसी धाम का दर्सं करने जाना शाहते हैं तो आप जा सकते हैं आफ जाना और वा ओं के पास भी जा सकते हैं तुप मैं मंद्रों की बात कर रहा हूं इसका मतलब यह नहीं है कि हम रेभार्टी यंता पार्टी की सथ्कार करेंगे और जनहीद के कानूनों का धिर्माद करेंगे कभी कभी हमारे कांग्रेस के लों कहते हैं यह मंदिर मंदिर की बात करते हैं मंदिर बनवाने चीह पहुने, को अंगरेस के दोस्तों को साईधे हैं, पता नहीं है, हम भारती विरासत को जुरक्षित रखना चाहते भारती विरासत को हम जुरक्षित रखेंगे और हम भारत का विवास्त करेंगे औरаете लुटे जो अपनी जड़ों से कढ़ जाता है यूप एपनी विजास्त से कढ़ उद्वाकesto काम किया है वो तो आप लग जानते हैं ज्यादा मुझ से लेकिर काविका लेकिर के तस्वीरे और किस तरह से बार्ची जंदा पार्टी के जंडे इस वक नजर आ रहे हैं दिवाकर अमारे साच जुड़े दिवाकर फिलाल क्या माहूले मापर अज़े प्रिफिग जिश्कनाव से क्रेट सुमया पर पिछले दिनों हमला हुआ था ति उसे लोगों से किरेट सुमया ने अलोब लगा था जान से मारने की पूशिस की थी इसके बाम लगाता है आज सुभा ही क्रीर सुमिया एक बाद फिर से पुरे पहुंचे थे और अब बुने मानगर पालिका के साथ हुई थी उसी को लेकर जो है ये अब बीजेपी के लोग पुर्दरसन कर रहा है और बीजेपी निखास पर जेदाउं नहीं दी थी किस तरह से जेट प्र लोगों को जिसके चलते की तुमिया पर हमला किया गया और एक पीजेपी पर मामले को जो है आथानी से छोड़ने के मूर में नहीं दिख रही है इस संबंद में खुद की सुमिया ने कोपाल सेक्षी जो की पीजेपी के तांसर थे लावा खुद प्रदेश आसे जो है अब देखना ही है मुगा के मंतरावे के तरब इस पर बज़ड़ा जाता है लेकिन फिलाल बीजेपी पूरी तरह से अक्रामच है और खुद आज पुने सुबा गया है और अब बीजेपी कारिकर्टाओं साथ लगाता प्रदर्शन करें प्रिति जो प्रदर्शन हो रहा है इनकी मांगे क्या है क्या चाहते हैं लोग? अब बीजेपी के मांगे कि पूरे मामले की जात की जाए और जिस तरह से जिन लोगों ने क्रिट सोमया पर हमला किया उन्हें कि खिलाब करवाई की जाए जो है वो ठाकरे सरकार के जो ब्रस्टाचार है उसके रसावेजों को निजल रहे हैं और ऐसे में कही ना कहीं से उस करता है वो भी गुष्टे में है और इसी वह जाते उन पर हमला भी पिछले जिनों हुआ था और ऐसे में उस हमले की बात जो लोग है वो केंद्रे ग्री सचिव से मिले थे और उन्होंने यह बरूसा दिलाया था कि जो भी लोग दोशी है उन पर करवाई की जाएगी बाव देखा जाएगा तब यह देखा जाएगा कि अखिर इसमें गल्पी किसी क्या ऐसा हुआ था जिस चलते किरिट सुमया के उपर लोगों ने हमला किया क्योंकि इस हमले में किरिट सुमया को काफी चोटे आई थी उन्हें अफ़दार सब्सक्राइब बर्ती होना पड़ा था है का है कि स्कूल कॉलेज पढ़ने के लिए होते हैं ना कि फैशन शो के लिए यूनिफॉर्म से बराबरी आती है और इस मामले में जिस तरह से सियासत गर्मा रही है उसमें हेमंद बिसु सर्मा का ये नया बयान कि थोड़ा तीन दिन का पहले से तीन शार दिन आप सुन रहा होगा कि कर्णा टेक में कोई बक्षी लुग ने शुरू किया कि स्कूल में कॉलेज में हमको हिजाब पहन के जाना है मेरा कोई अपपती नहीं आप जो भी पहने लेकिन आप अगर स्कूल में कॉलेज में हिजाब पहन के जाते हैं तो काल हिंडू भाई लोग बूलेगा हम भी कोई ड्रेस में के जाएगा कोई कल खृस्टियान लोग बुलेगा हम भी कोई डेस में के जाएगा आरे भाई कॉलेज और स्कूल पढ़ने के लिए होता है वो फेशन चू के लिए नहीं होता है जब कोट ने परतिवंध लगा दिया ये कटरपन थी पूरे देश में उत्तर प्रदेश अली गर से लेके आजम सारे जगा जौन पूर आजम गर महराश्ट माले गाओ पूरे दिली ये क्या है ये सौची समझी रनीत है पी आई एफ जैसे संस्था जिस पर कहीं केरल ने रोक लगाई है और ये लोग जान बुझ करके पूरे देश में भारत को बधनाम करने की कोशिश कर रहे हैं समाजवादी पार्टी के साथ साथ समाजवादी पार्टी को भी घेरा हम बात कर लेते हैं मुक्तार अंसारी को सुभादपा ने टिकेट दिया है आप क्या लगता है पूर वांचल में बड़ी चुनोती हो जाएगी जो समिकर्ण है जाती समिकर्ण है मौ की जनता भुली नहीं है मुझफर नगर से मौ तक के दंगे जाडियों में पड़े दूद की बाल्टिया अपने आप में दिखाती किस वर्ग के लोगों को हत्या हुई थी कौन उसके पीछे था मुक्तार अंसारी के उनकार नामों को ना उत्तर प्रदेश की जनता भूली है शायद समाजबादी पार्टी और उनके सहीयों की दल भूल गए हैं लेकिन जनता नहीं भूली है याद कराई की चुनाब में यह जो सत्ता के आने का खेल अपरादियों के पीछे वो कर रहे हैं ऐसा कभी नहों पाएगा जनता ना दंगे भूली है ना परादी घटनाओं क बूली है ना माफियों को बूली है